हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GURUacademy में। बच्चों, आप लोग के Class 12th के शिक्षा शास्त्र के चैप्टर नंबर 1 का आज आखिरी वीडियो है, पार्ट नंबर 10, जिसमें कि आज मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ प्रश्न संख्या 3, जो कि आप लोग का दीर्घ उत्तरीय का है। बच्चों, मैं पहले ही आप लोग को बता देता हूँ बेटा, क्लास के शुरुआत में ही मैं किसी के आज ऑनलाइन लाइव रिप्लाई नहीं दे पाऊँगा। आज मैं लगातार आप लोग का बच्चों बहुत अच्छी तरीके से इस प्रश्न को कराऊंगा, ताकि आपके बोर्ड एग्जाम में यदि यह प्रश्न आ जाए तो आप अच्छी तरीके से कर सको। आप लोग ऑफलाइन कमेंट जरूर कर दीजिएगा बच्चों। यदि वीडियो आप लोग को पसंद आ रही है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप बेल आइकन भी दबा के रखें ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो जाए। आइए बच्चों शुरू करते हैं आज के क्लास की। और आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या 3, भारतीय प्राचीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था के विविध स्वरूपों का वर्णन कीजिए। ये आप लोग का प्रश्न था बच्चों। आइए हेडिंग बनाएंगे हम सभी, प्राचीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था। प्राचीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था के विविध स्वरूप थे जिनका विवरण निम्नलिखित है। पहला पॉइंट है बच्चों, प्राचीन काल में प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था। प्राचीन काल में भारतीय शिक्षा प्रणाली ब्राह्मणों के अधीन में थी, परंतु प्राथमिक शिक्षा इनके आधिपत्य से मुक्त थी। प्राथमिक शिक्षा स्तर पर बालकों को वैदिक मंत्रोच्चारण सिखाया एवं सिखाया एवं कंठस्थ कराया जाता था। गुरुकुलों में पढ़ने वाले छात्र अंतेवासी कहे जाते थे। गुरु तथा शिष्य के बीच संबंध मधुर एवं पिता पुत्र तुल्य होते थे। क्लियर हो गया बच्चों, ये तो बहुत बार मैंने आप लोगों को बताया था। प्राचीन काल में उच्च शिक्षा व्यवस्था। अब देखेंगे कि प्राचीन काल में उच्च शिक्षा व्यवस्था क्या है। उच्च शिक्षा व्यवस्था में वेदों का विस्तृत अध्ययन किया जाता था। पाठ्यक्रम में परा तथा अपरा नामक दो विधाएं थी। परा विधा में वेद, वेदांग, पुराण, उपनिषद तथा अध्यात्म विषयों की शिक्षा दी जाती थी। अपरा विधा में भूगर्भ शास्त्र, तर्क शास्त्र, इतिहास एवं भौतिक शास्त्र की शिक्षा दी जाती थी। शिक्षा का प्रमुख केंद्र तक्षशिला एवं पाटलिपुत्र थे। उच्च शिक्षा प्रदान करने के लिए व्याख्यान, प्रवचन, शास्त्रार्थ, प्रश्नोत्तर तथा वाद विवाद जैसी शिक्षण पद्धति को भी अपनाया जाता था। ठीक है बच्चों, अगला पॉइंट देखेंगे, जल्दी जल्दी कवर करेंगे बच्चों। प्राचीन काल में स्त्री शिक्षा व्यवस्था। वैदिक काल में स्त्री शिक्षा प्रतिबंधित नहीं थी, परंतु बालिकाओं के लिए अलग से शिक्षण संस्थान नहीं थे। बालिकाएं अपने भाई, पिता या कुल पुरोहित से शिक्षा प्राप्त करती थी। प्राचीन काल में उच्च शिक्षा प्राप्त स्त्रियों को ब्रह्मवादिनी कहा जाता था। अपाला, घोषा, मैत्री आदि भारतीय विदुषी स्त्रियां थीं।
अगला पॉइंट है बच्चों, प्राचीन काल में व्यवसायिक शिक्षा व्यवस्था। प्राचीन शिक्षा आध्यात्मिक थी, परंतु इसके साथ ही छात्रों को, विशेषकर वैश्य वर्ग के छात्रों को व्यवसायिक शिक्षा प्रदान की जाती थी और व्यवसायिक शिक्षा के अंतर्गत निम्नलिखित विषयों की शिक्षा भी दी जाती थी। वाणिज्यिक शिक्षा वैश्य वर्ण के छात्रों को प्रदान की जाती थी। वाणिज्यिक शिक्षा में व्यापार, कृषि तथा पशुपालन प्रमुख थे। सैन्य शिक्षा या शिक्षा विशेषकर क्षत्रिय वर्ग के छात्रों को प्रदान की जाती थी। इसमें अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान व परिचालन, व्यूह रचना का प्रयोगात्मक रूप प्रदान किया जाता था। कला कौशल की शिक्षा के अंतर्गत संगीत कला, चित्रकला, शिल्प कला आदि की शिक्षा प्रदान की जाती थी, परंतु यह शिक्षा संस्थागत न होकर मार्गदर्शन के रूप में दी जाती थी। चिकित्सा शास्त्र की शिक्षा ऐसे योग्य छात्रों को दी जाती थी जिनमें सेवा भाव एवं मानवीय गुण थे। इस विषय में रोग निदान और औषधि शास्त्र तथा शल्य क्रिया की शिक्षा प्रदान की जाती थी। ओके डियर, चलिए अगला टॉपिक आप लोग का प्राचीन भारतीय शिक्षा संस्थाएँ क्या क्या थी। प्राचीन भारतीय शिक्षा की प्रमुख संस्थाएँ निम्नलिखित थी। पहला हो गया बच्चों आप लोग का टोल। प्राचीन काल में स्थापित इस तरह की संस्थाओं में केवल एक शिक्षक हुआ करता था। यहाँ मुख्य रूप से संस्कृत विषय पढ़ाया जाता था। जो टोल था बच्चा, वहाँ पे एक ही शिक्षक था और संस्कृत पढ़ाता था। चारण, वेदों के अनुसार किसी एक अंग की शिक्षा प्रदान करने वाली संस्था चारण कहलाती थी। ठीक है, चलिए घटिका, दर्शन तथा धर्म की उच्च शिक्षा प्रदान करने वाली संस्था घटिका कहलाती थी। उसी प्रकार से परिषद है। इस तरह की संस्था में दस शिक्षक होते थे जो विभिन्न विषयों में से संबंधित शिक्षा प्रदान करते थे। गुरुकुल में गुरुकुल में वेदों, साहित्यों तथा धर्म की शिक्षा मौखिक रूप से प्रदान की जाती थी। प्राचीन काल में छात्रों को गुरुकुल में मौखिक रूप से शिक्षा दी जाती थी। इस पद्धति में छात्रों को गुरुजन मंत्र, वेद तथा उनके अर्थों के मौखिक रूप से रटा देते थे और इनके गहन अर्थों के द्वारा ही छात्रों की समस्याओं का हल भी हो जाता था। इसके लिए गुरुकुल में शास्त्रार्थ तथा वाद विवाद का भी प्रयोग किया जाता था। अगला पॉइंट है आप लोग का छठवां, विद्यापीठ। व्याकरण एवं तर्कशास्त्र की व्यवस्थित शिक्षा प्रदान करने वाली शिक्षण संस्थाएँ थी। ओके डियर, अगला पॉइंट देखेंगे, विशिष्ट विद्यालय भी थे। इस तरह की संस्था में भी एक ही विषय की विशिष्ट शिक्षा प्रदान की जाती थी। फिर मंदिर और महाविद्यालय, प्राचीन काल में कुछ मंदिर शिक्षण संस्थाओं के रूप में कार्य करते थे, जिनमें धर्म, दर्शन, वेद तथा व्याकरण आदि की शिक्षा दी जाती थी। ब्राह्मणीय महाविद्यालय, इस प्रकार की संस्था को चतुष्पथी भी कहा जाता था। इन विद्यालयों में दर्शन, पुराण, कानून, व्याकरण आदि विषयों की शिक्षा दी जाती थी। विश्वविद्यालय में इस प्रकार की शिक्षण संस्थाएँ जो विभिन्न विषयों की शिक्षा प्रदान करती हैं, विश्वविद्यालय कहलाती हैं। प्राचीन काल में शिक्षा प्रक्रिया के विकास के लिए इस प्रकार की संस्था की स्थापना की गई। ठीक है बच्चों, तो ये थे आप लोग के टोटली आज का ये जो पार्ट था आप लोग का दसवां पार्ट बच्चों, तीसरे प्रश्न को अच्छी तरीके से आपने कवर किया। यदि आप का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग एक बार ऑफलाइन कमेंट जरूर कर दीजिएगा बच्चों। तो आज की वीडियो में इतना ही। जाने के पहले वही चीज़ कहना चाहूँगा, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनों के प्यार के साथ, हल्की मुस्कान के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहिए आपके जैसा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, खुदा हाफिज़।